इसकी चार्च करो और उसकी भी मैं जाने किस भेश में हो सुजामल जो जादा भीग देगा उसे तो याद करेंगे नाचाने कब तक जोधा की प्रदीक्षा करनी होगी नाचाने कब वो दर्शन के लिए आएगे जो भी हो मुझे उससे मिलकर सारी बाते साफ करनी है शेहनशा जलाल के प्रणों पराई संकर की बात भी उससे समझानी है शेहनशा इन में से एक पहन कर दिखाईए मगरम जाख आ रहे अरे आप भूल गए आप ही ने हमसे वादा किया था कि आप हमें चोगान और शिकार करने के लिए बाहर ले जाएंगे तो हमने फैसला किया है कि हम कली जाएंगे अब तो पूरी तयारों के साथ हमारे पास आई है बेशक इतने अर्से बाद आपके साथ कहीं अकेले जाने का मौका मिल रहा है हम खुद को रोक ही नहीं पारे हमें तो लगता है कि आजजात हमें नींधी नहीं आएगी शैल्चा का एकवाल बुलन्द हो जोधा बेगम आपसे मुलाकात करना चाहती है कमाले अथारी बेगमाथ हमसे मिलना चाहती है भेजोने आईये जोधा बेगम शैल्चा हमने सुनाए कि आ महल से बाहर जा रहे हैं हमने भी कुछ ऐसा ही सुनाए पर तो शेहनशा कल ही आप पर आकरमन हुआ है ऐसे में शत्रु को यफसर खोज रहा होगा इस समय आपका बाहर जाना बिल्कुल ठीक नहीं है आप इस मसले में ना ही बोले तो बहतर रहेगा जोदा बेगम हम तै कर चुके हैं कि हम और जलाल कल बाहर जाएंगे पर तो रुक्या बेगम शेहनशा के प्राणों पर संकट है वो तो हर वक्त होता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो खौफ जादा होकर महल में छिपे बैठे रहे जलाल एक काबल सिपाई है और अपनी हिफाज़त खुद कर सकते हैं और फिर हम अपने साथ एक बड़ी टुकडी भी लेकर जा रहे हैं हिफाज़त के लिए शमा कीजी रुक्या बेगम सेना तो कल भी शेहनशा के साथ थी फिर भी आकरमन कारी बीदर आ गया न और वो हमलावर और कोई नहीं आपका भाई था वो हमारे लिए केवल शेहनशा का शत्रू था और ऐसे कही शत्रू और पीचिपे रह सकते हैं बात भाय और कायरता की नहीं है बात साथ धानी की है अच्छा तो आप साथ साथ क्यों नहीं कह देती कि आप चाहती ही नहीं कि हम और जलाल अकेले बाहर जाएं ऐसा नहीं यह रुक है बेगम ऐसा ही है जोधा बेगम हम आपको बहुत अच्छे से जानते हैं जलाल हमारे साथ जाएंगे और जरूर जाएंगे जलाल आप कल हमारे साथ जाएंगे न